अनपढ़ है मगर याद है श्री रामचरित मानस के सभी पाठ। गिरीश विश्वकर्मा कैसे 7 प्रकार से हारमोनियम बजाकर दिखाती हैं अपनी कला। रामायण के सातों कांड की चौपाई सहित एक एक सार है याद। शायद आपने एक वाक्य जरूर सुना होगा कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। ऐसे ही एक मनोहर दृश्य छिंदवाड़ा जिले के सिंगोडी गांव के समीप पर स्थित ग्राम पंचायत रजोला में देखने में आया, जहां एक गरीब परिवार में जन्मे गिरीश विश्वकर्मा ने अपने माता पिता को साइकिल द्वारा चारों धाम की यात्रा कराई और अनपढ़ होने के साथ साथ श्री रामचरितमानस ग्रंथ के समस्त कांडों के मुख्य रूप से गाकर लोगों को मंत्रमुग्ध कर देते हैं। जो व्यक्ति पढ़ा लिखा ना हो और उसे रामायण के संपूर्ण दोहा चौपाई सोरठा छंद सहित उनको सारे अर्थ याद हैं। वास्तव में ऐसी कला हर किसी को देखने को नहीं मिलती है, जो गिरीश विश्वकर्मा के अंतरात्मा और दिलों में प्रभु राम और भक्त हनुमान का चरित्र चित्रण दिखता है और उनके द्वारा 7 प्रकार के माध्यम से हारमोनियम बजाकर लोगों को भाव विभोर कर दिया जाता है। गिरीश विश्वकर्मा ने बताया कि हमारे पिताजी ने हमें रामायण पढ़ना और संगीत एवं प्रवचन करना भी सिखाया है और मैं अब 7 प्रकार के माध्यम से हारमोनियम बजाता हूँ। वास्तव में गिरीश विश्वकर्मा किसी नाम का मोहताज नहीं है, जिसकी कला ही कलाकृति है। vindhyakiran के लिए छिंदवाड़ा से तौफीक मिस्केनी की रिपोर्ट।
वरदे वीणा वादुनी हंसों का असवार, स्वर संगम झनकार दे मैया हाथ गहे पतवार। ज्योति ज्ञान की हाथ ले राह दिखाओ मोहि, हरि चर्चा पावन कहूँ मैया पुनि पुनि सुमिरऊं तोहि। बोलिए सीताराम दरबार की जय। श्री अपना परिचय भी हम आपको सुनाएंगे संगीत में गा करके। तो आइए सबसे पहले हम मीडिया वालों से प्रार्थना करते हैं। अनुरागा अमिय मूरी माये चूरन चारो, अमन सकल भावे रोज परिवारो। तुम रति शंभु मंजुल मंगल मोद प्रसूति, जन मन मंजूरे मल हरनी, किए तिलक गुण गण बस करनी। श्री गुरु पद नख मणि गण ज्योति, सुमिरत देश दृष्टि ही होती। दलन मोह सूझाही राम चरित रज, निज मनु मुकुर सुधारी। बरनौ रघुबर विमल जसु जो दायक फलचारी। जब ते राम ब्याही घर आ।
हमारे जो पिताजी थे श्री नोनेलाल जी विश्वकर्मा, जो स्वर्गवास हो चुके, वो हमारे पिताजी ने हमको रामायण पढ़ना भी सिखाए, संगीत भी सिखाए और प्रवचन करना भी सिखाए। जब हम बहुत छोटे थे तो जन्म स्थान हमारा घनसौर के पास पहाड़ी का है, घनसौर सिवनी जिला में, वहाँ पहाड़ी करके ग्राम, वहाँ जन्म हुआ था। तो पिताजी ने जब हमको देखे कि इनको रामायण याद हो गई और ये मतलब तोतली भाषा में चौपाई बोलते थे, तो बहुत से पत्रकार आते थे, मीडिया वाले, बहुत भीड़ मस्ती थी। पिताजी हमको लेकर के फिर यात्रा में निकल गए साइकिल से, अयोध्या, काशी जी, चित्रकूट, इलाहाबाद, मैहर, अमरकंटक, ऐसा घूमते रहे। तो जब हमको ज्ञान हुआ, हम बड़े हुए, 9-10 साल के हुए, जब हमको अनुभव हुआ कि इतनी बड़ी रामायण लोग याद भी करते इतनी हो पाती और पढ़े लिखे तो बिल्कुल नहीं हम। पिताजी ने हमको स्कूल में नाम ही नहीं लिखा है क्योंकि स्थिर रहे नहीं, यात्रा करते रहे। अब पिताजी ने हमको हारमोनियम सिखाए, उन्हीं ने हमको संगीत सिखाए, भजन वगैरह। इसके बाद जब हम और बड़े हुए, 15-16 साल के, अमरकंटक गए तो वहाँ से माता नर्मदा जी के साक्षात्कार हुए हमको और उनकी कृपा से हम पढ़े लिखे नहीं हैं, इसके बाद भी हम गीत बना के गाने लगे हैं। कोई भी तर्ज में कोई भी गीत बना के गा लेते हैं धार्मिक, और प्रवचन भी करने लगे और हारमोनियम बजाने की सात कला माता नर्मदा जी की देन जो आपने अभी देखी। और ये सब ज्ञान हमको पिताजी है, वो ही हमारे गुरु हैं, वो ही हमारे। अभी हमारे दो बेटे हैं, एक बड़े वाले बेटे हैं जिनका नाम है दुर्गा विश्वकर्मा और जो छोटे वाले बेटे हैं जिनका नाम है वेद विश्वकर्मा। एक बेटी हमारी दीप कुमारी, इनको भी हमने सिखाए।
और इसके बाद में फिर इनने पढ़ लिख करके और संगीत में उमंग किए। आज वो लोग टीचर बन गए, संगीत टीचर, बच्चों को क्लास लगा के सिखाते हैं, आर्केस्ट्रा भी चलाते हैं, गिटार बजाते हैं, रामलीला में, नौटंकी में, जहाँ भी बुलाते हैं, भागवत में, वहाँ संगीत लेके जाते हैं। और हम राम कथा करते हैं, एक दिन की, 7 दिन की, 9 दिन की, जहाँ भी बुलावा आता है तो हम लोग जाते हैं और प्रोग्राम करते हैं। और राम मंदिर बनवा ली है दरबार में, तो भक्ति पूजा भी चलती, दोनों टाइम आरती, कभी भजन गीत भी होते हैं। और आप जो भी और पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं।